जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सुनते हैं छठ पूजा की कथा। छठ का व्रत वर्ष में दो बार मनाया जाता है, एक चैत्र में और दूसरा कार्तिक मास में। चैत्र मास में पड़ने वाले को चैती छठ के नाम से जाना जाता है और कार्तिक मास में पड़ने वाले को कार्तिकी छठ के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले तो आप सभी को छठ पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी भक्तों के ऊपर छठी मैया और भगवान सूर्य देव का कृपा सदैव बना रहे, सभी सदा स्वस्थ रहें, सदा खुशहाल रहें। छठ व्रत में छठी मैया और भगवान सूर्य देव का पूजन किया जाता है। इस व्रत को महिलाएं अपने पुत्र की लंबी आयु के लिए तथा सुख और समृद्धि की प्राप्ति के लिए इस व्रत को रखती हैं। यह व्रत बड़ा ही कठिन माना जाता है। छठ का व्रत चार दिनों तक लगातार किया जाता है। यह व्रत चतुर्थी तिथि से लेकर के सप्तमी तिथि तक इस व्रत को किया जाता है। चतुर्थी तिथि के दिन नहाय खाए का व्रत किया जाता है। पंचमी तिथि को खरना का व्रत किया जाता है। षष्ठी तिथि को संध्या में छठ माता का पूजन करके भगवान सूर्य देव को अर्घ दिया जाता है, संध्या अर्घ। और फिर सप्तमी तिथि को सुबह में उषा अर्घ भगवान सूर्य को देते हुए छठी मैया का पूजन करते हुए और सप्तमी तिथि के दिन जाकर के इस व्रत का पारण किया जाता है। इस व्रत में विशेष करके छठी मैया के लिए सूप में और दौरा में अनेक प्रकार के फल उसमें रखे जाते हैं, जैसे कि केला, सेब, संतरा, पत्ते वाला ईख, नाशपाती आदि बहुत सारे फल चढ़ाए जाते हैं। विशेष करके इस दिन पकवान चढ़ाए जाते हैं, जो कि ठेकुआ घी मिश्रित घी में बना हुआ होता है, वह ठेकुआ चढ़ाया जाता है। इस व्रत में ठेकुआ का बड़ा ही महत्व माना गया है। इस व्रत में विशेष करके माता को हल्दी चढ़ाई जाती है, जो कि पत्ते वाला हल्दी होता है, मूली आदि भी चढ़ाई जाती है। और जहां तक हो सके जितने भी प्रकार के फल होते हैं उतने प्रकार के अपने सामर्थ्य के अनुसार इस दिन छठी माता को फल चढ़ाए जाते हैं। इस व्रत में षष्ठी देवी का पूजन किया जाता है, जो कि छठी माता के रूप में मानी जाती है। षष्ठी देवी जो कि ब्रह्मा जी के मानस पुत्री के रूप में मानी जाती है और भगवान सूर्य देव की बहन मानी जाती है। जो भी सच्ची श्रद्धा के साथ छठ का व्रत करती हैं या कथा श्रवण करती हैं, उन्हें सभी प्रकार के छठी माता और भगवान सूर्य देव की कृपा से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। तो आइए सुनते हैं छठ पूजा की कथा। तो बोलिए प्रेम से छठी माता की जय, भगवान सूर्य देव की जय। पौराणिक ग्रंथों के अनुसार भगवान ब्रह्मा की मानस पुत्री और सूर्य देव की बहन षष्ठी देवी, जो कि छठ मैया के रूप में जानी जाती है, इस व्रत में षष्ठी मैया का पूजन किया जाता है, इसलिए इसे छठ व्रत के नाम से जाना जाता है। पुराणों के अनुसार ब्रह्मा जी ने सृष्टि रचने के लिए स्वयं को दो भागों में बांट दिया।
जिसमें दाहिने भाग में पुरुष और बाएं भाग में प्रकृति का रूप सामने आया। सृष्टि की अधिष्ठात्री प्रकृति देवी एक अंश को देवसेना के नाम से जाना जाता है। प्रकृति का छठा अंश होने के कारण इन देवी माँ का एक नाम प्रचलित नाम षष्ठी है, जिसे छठी मैया के नाम से जानते हैं। पुराणों के अनुसार एक बार प्रियंवद नामक राजा, जो काफी समय से कोई उसके पास संतान नहीं थी, तब महर्षि कश्यप ने पुत्र प्राप्ति के लिए यज्ञ कराकर प्रियंवद की पत्नी मालिनी को यज्ञ आहुति के लिए बनी को खाने के लिए कहा। इससे उन्हें पुत्र प्राप्त हुआ, लेकिन वह पुत्र मृत ही पैदा हुआ। प्रियंवद पुत्र को लेकर शमशान गए और पुत्र वियोग में प्राण त्यागने लगे। उसी वक्त भगवान की मानस पुत्री देवसेना प्रकट हुई और उन्होंने कहा कि सृष्टि की मूल प्रवृत्ति के छठे अंश से उत्पन्न होने के कारण मैं षष्ठी कहलाती हूँ। राजन, तुम मेरी पूजा करो और इसके लिए दूसरों को भी प्रेरित करो। राजा ने पुत्र इच्छा से षष्ठी देवी का व्रत किया और उन्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। यह पूजा कार्तिक शुक्ल षष्ठी को हुई थी। तब से यह छठ का त्योहार के रूप में व्रत को करने की परंपरा चल रही है। कहा जाता है कि अवध के राजा राम और उनकी पत्नी माता सीता ने भी छठ का व्रत किया था। लंका पर विजय पाने के बाद राम राज्य की स्थापना के दिन कार्तिक शुक्ल षष्ठी को भगवान राम और माता सीता ने उपवास किया और सूर्य देव की पूजा की। सप्तमी को सूर्योदय के वक्त फिर से अनुष्ठान कर सूर्य देव से आशीर्वाद प्राप्त किया था। यही परंपरा अब भी चली आ रही है। प्राचीन काल से ही यह मान्यता चली आ रही है कि महाभारत काल में सूर्य पुत्र कर्ण ने भी छठ की पूजा की थी। कर्ण भगवान सूर्य के परम भक्त थे। वह प्रतिदिन घंटों कमर तक पानी में खड़े होकर सूर्य को अर्घ देते थे। सूर्य की कृपा से वह महान योद्धा बने। आज भी छठ में अर्घ दान की यही परंपरा प्रचलित है। पौराणिक कथाओं में बताया गया है कि छठ का व्रत करने के प्रताप से ही पांडवों को उनका खोया हुआ राजपाट मिला। जब पांडव अपना सारा राजपाट जुए में हार गए, तब द्रौपदी ने छठ व्रत रखा। उनकी मनोकामना तब जाकर पूरी हुई और पांडवों को राजपाट वापस मिल गया। लोक परंपरा के अनुसार सूर्य देव और छठी मैया का संबंध भाई बहन का है, इसलिए छठ के मौके पर भगवान सूर्य की आराधना फलदायी मानी गई है। इसलिए छठ माता का और भगवान सूर्य देव का Chhath Vrat में बड़े ही नियम और निष्ठा के साथ पूजन किया जाता है। तो आशा करता हूँ कि जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।